सर्वेभ्यो नमो नमा नमशकार स्वागत है आपका सरल संस्कृत सुगम संस्कृत में और मैं हूँ प्रतीभा दिक्षित इस वीडियो में हम श्रीमत भगवत गीता से संबंदित 40 महतपून प्रिश्णों को देखने वाले हैं ऐसे प्रिश्ण जो परिक्षा में पूछे गए हैं इसके अतिरिक्त ऐसे प्रिश्ण जिनके पूछे जाने की संभावना बहुत अधिक है उन सभी प्रिश्णों को इस वीडियो में हम देखने वाले हैं तो आईए प्रारंब करते हैं पहला प्रिश्ण है गीता नुसार इस्तित धी खालिस्तान उच्यते रिक्तिस्थान की पूर्टी कीजिए कि इस्तित धी रिशी, साधू, पंडित या मुनी इस्तित धी को क्या कहा गया है गीता में इस्तित धी मुनी ही उच्यते तो इसका सही उत्तर होगा ओप्शन चार किस के विशे में ये कहा गया है? आत्मा के विशे में कि ना तो इसको शस्त्र काट सकते हैं ना आग जला सकती है तीसरा प्रश्ण है न कर्म लिप्पिते नरे इस वाके में किस कर्म का वर्नन है? ज्यान कर्म, आसक्त कर्म, अनासक्त कर्म या फिर यग्य कर्म तो किस कर्म का वर्नन इसके अंतरगत है? अनासक्त कर्म का चोथा प्रिश्ण है क्रोध से होता है अनुराग, संतोष, सम्मोह या स्नेह तो क्रोधात सम्मोह जायते तो इसका सही उत्तर होगा option तीन पांचवा प्रिश्ण है इस्तित प्रग्यश्य का भाषा यह किसने किस से पूछा ध्रितराष्ण ने संजय से, अरजुन ने कृष्ण से, और इउदिष्ट्र ने कृष्ण से तो इस्तित प्रग्य के विशे में किसने अपनी जिग्यासा प्रिकिट की? अर्जुन ने श्री कृष्ण से इस्तित प्रग्य के विशे में पूछा कि वो कैसा होता है? किस प्रकार का वो विवार करता है? ये मुझे बताईए तो इसका सही उत्तर होगा option 2 चटा प्रिश्ण है क्रोधात भवती संमोह, संमोहात स्मृती विब्रमा यह पंक्ती कहां से ली गई है? तो ये पंक्ती पंच्तंत्र से, रामायन से, श्रीमत भगवत गीता से या इशा वाश्योप निशत से तो यहाँ पर तो आप निश्चित रूप से वताप आ रहे होंगे, लेकिन परिक्षा में जब डेड़ सो प्रशने एक साथ आएंगे तो वहाँ पर आप कन्फ्यूज हो सकते हैं तो याद रखिए, यह जो कहा गया है कि क्रोध से सम्मो होता है, सम्मो से स्मृति विब्रम होता है, पूरी एक शंखला है, तो यह कहां पर कहा गया है, श्रीमत भगवत गीता से ली गई है, यह पंक्ती श्रीमत भगवत गीता में ऐसा कहा गया है साथवा प्रिश्ण है श्रीमत भगवत गीता के अनुसार अव्यवसाई बुद्धी किस प्रकार की होती है बहुशाखा, अनन्त, बहुशाखा एवं अनन्त या फिर एक तो जो अव्यवसाय आत्मिका बुद्धी होती है वो बहुशाखाओं वाली और अनन्त होती है तो इसका सही उत्तर होगा option तीन आठवा प्रिश्ण है भगवत गीता के अनुसार इस्थित प्रग्य कौन कहा जाता है कर्मयोगी, निश्काम कर्मयोगी, ज्यान योगी या बुद्धिमान किसको इस्थित प्रग्य कहा गया है निश्काम कर्मयोगी को इस्थित प्रग्य कहा गया है नवा प्रिश्ण है भगवत गीता महाभारत के कौन से पर्व में है प्रथम द्वितिये चतूर्थिया सश्ट पर्व तो कौन से पर्व में है महाभारत के सश्ट पर्व में तो इसका सयूत्तर होगा option 4 देखिए अभी तक ये जो आठ प्रिश्ण आपने देखे हैं ये पहले की परिक्षाओं में आचुके हैं मैंने सीधा प्रिश्ण पत्रों से ही इनको लिया है तो ये महत्पूर्ण है देखिए इसी तरीके के प्रिश्ण बार-बार पूछे जा रहे हैं ये क्रोध से आप गीता के संबंद में अच्छे से ध्यान रखिए चलते हैं अगले प्रिश्ण की तरफ दसवा प्रिश्ण है बागवत गीता में कितने अध्याए एवं कितने श्लोक हैं 18 अध्याए 632 श्लोक तो क्या इसका सही उत्तर होगा option दो अठारे अध्याए और 700 श्लोग गीता के अंतरगत वरनित है क्यारवा प्रिश्ण है निम्न में से कौन सा श्री कृष्ण के लिए प्रयुक्त संबोधन नहीं है सव्यसाची, रिशी केश, आरी सूधन और केशी निशूधन तो क्या इसका सही उत्तर होगा option एक सव्यसाची, श्री कृष्ण का अपर नाम नहीं है उनको इस नाम से संबोधित नहीं किया गया है गीता के अंतरगत बारेवा प्रिश्ण है निम्न में से कौन सा गीता में अर्जुन के लिए प्रयुक्त संबोधन नहीं है दानजे, गुडाकेश, पुरुषरशव और रिशी केश तो अर्जुन के लिए क्या प्रयुक्त नहीं हुआ है रिशी केश करते हैं श्री क्रिश्ण से कि कैसे मैं युद्ध में भीश्म के द्रोण के प्रती लडूंगा ये आप मुझे बताईए तो ये कथन है अर्जुन का चोदेवा प्रिश्ण है संसार में भिख्षा का भोग करना किसका वद करने से अधिक श्रेयस कर है किसके विशे में ऐसा कहा गया है कि उसका वद करने से तो अच्छा है कि मैं इस धर्दी पर रहकर भिख्षा का भोग करू भिख्षा से अपना जीवन यापन करू गुरू भ्रत्य, पुत्र या फिर सभी तो इसका सही उत्तर होगा option एक गुरू के वज़ से श्रिष्ट है कि इस पृत्वी पर रहकर मैं भिक्षा का भोग करके अपना जीवन यापन करूँ ऐसा आरजुन कहते हैं तो इसका सही उत्तर होगा option एक पंद्रेवा प्रिष्ण है शरीर की कितनी अवस्थाएं होती है चार, पांच, तीन या दो तो गीता के अनुसार शरीर की कितनी अवस्थाएं मानी गई है तीन, कुमार, योवन और जरा सोलेवा प्रिष्ण है किसका अभाव नहीं होता सत का, असत का, दोनों का या शाश्वत का तो किसका अभाव नहीं होता? गीता में एक पंक्ती भी है, प्रिसिद्ध पंक्ती है वो सत का कभी अभाव नहीं होता तो इसका सही उत्तर हो जाएगा option एक किसका अभाव नहीं होता? सत का, असत का, दोनों का या शाश्वत का तो असत का भाव नहीं होता और जो सत है उसका कभी अभाव नहीं होता न असतो विद्यते भावो न अभावो विद्यते सतह अठारेवा प्रिश्ण है आत्मा नहीं है अज, अनित्य, शाश्वत और पुराण तो कैसा नहीं है आत्मा, आत्मा अज है, अजन्मा है, अर्थात अनादी है, शाश्वत है, हमेशा रहने वाला है, पुराण है, और नित्य है, वो अनित्य नहीं है, नित्य है, तो इसका सही उत्तर हो जाएगा option दो उनिस्वा प्रिश्ण है, आत्मा होती है, अव्यक्त, अचिंत्य, अविकार्य और सभी, तो आत्मा अव्यक्त होती है, अचिंत्य होती है, और अविकार्य होती है, तो इसका सही उत्तर होगा option चार 20वा प्रिष्ण है जातष्य ही दुरुवो, खालिस्तान, रिक्तिस्तान की पूर्टी कीजिए जणम, मृत्यू, युद्दम और प्राप्तम तो क्या इसका सही उत्तर होगा? जातष्य ही दुरुवो, मृत्यू जो जन्म जिसने लिया है उसकी मृत्यू निश्चित है और जिसकी मृत्यू हो गई है उसका जन्म निश्चित है तो इसका सही उत्तर होगा option 2 21 प्रिश्ण है किसके लिए धर्मशील युद्ध से बढ़कर अन्य कोई धर्म नहीं है ब्रामण शत्रिये वैशे और शूद्र तो किसका धर्म है धर्मशील युद्ध करना शत्रिये का तो इसका सही उत्तर होगा option 2 22 प्रिश्ण है चेत अर्जुन इवम इदम धर्म्यम संग्रामम नकरिश्यसी तरही खालिस्तान हित्वा पापम अवाप श्यसी रिक्तिस्थान की पूर्ती कीजिए क्या यहाँ पर आएगा कि अगर तुम जो धर्म से तुम्हारे लिए संग्राम नहित है जो धर्म तुम्हारे लिए बताया गया है युद्ध रूपी धर्म अगर तुम उसको नहीं करोगे तो किसको छोड़कर तुम प्राप को किर्ती 2, पुर्ष्यक्त, तो यहां पर रिक्तिस्थान की करनी है। अब यश्टे बहतर है कि भो मर जाए तो यहां पर सही उत्तर होगा option दो चोबिस्वा प्रिश्ण है भगवत गीता के अनुसार बुद्धी के कितने भेद होते हैं तो व्यवसाय आत्मिका और अव्यवसाय आत्मिका व्यवसाय बुद्धी और अव्यवसाय बुद्धी दो प्रकार के भेद बुद्धी के बताए गए हैं पच्चिसवा प्रिश्ण है यदा मनो गतान सर्वान कामान प्रजहाती तदा आत्मना एवात्मनी तुष्टह। इस प्रकार का पुरुष्ट क्या कहलाता है? योगह, स्थित प्रग्यह, सांखी योगह और आस्थित प्रग्यह तो क्या कहलाता है इस प्रकार का पुरुष स्थित प्रग्यह यहाँ पर यह मैंने थोड़ा प्रश्चन लिखने में गड़वड कर दी अगर मैं option इस तरह से देती कि यह क्या कहलाता है किसको कहा जाता है इस प्रकार का, किसके विशे में कहा गया है, तो आप confused हो सकते थे, अब यहाँ पर पुरुष देखकर तो आप common sense से भी उत्तर दे सकते हैं, इस्थित प्रकार का होता है, जो मन में आये हुए सभी कामों को छोड़ कर, अपने से, अपने में ही संतुष्ट रहता है, ऐसा जो पुरुष है वो इस्थित प्रक्य कहलाता है, इस्थित दी, इस्थित बुद्धी कहलाता है। 26 प्रिश्ण है, कामात कह अभी जायते, क्रोदह, मोह, संदेह, मोक्ष, काम से क्या उत्पन होता है, कामात क्रोदह अभी जायते, तो इसका सही उत्तर होगा, option एक, देखिए, गीता के संबंद में मैंने हिंदी में प्रिश्ण लिख दिये हैं, लेकिन गीता में जो confusion होता है, आपको concepts आते हूं, लेकिन जो प्रिश्न पूछे जाते हैं इसमें, उसमें प्रिश्न पूछे जाने के जो संस्कृत का तरीका है, उस संस्कृत में आप confused हो जकते हैं, अगर आप सही से उस प्रिश्न को समझ नहीं पाए, तो option इस तरीके के दिये जाते हैं, कि आप confused हो जाए और आप उत्तर गलत कर दें मैं स्वयम ये गलती कर चुकी हूँ कि प्रश्नकों में भली बाती समझ ही नहीं पाई कि क्या कहना चाते हैं क्या पूछना चाते हैं तो गीता के विशे में चुकि इसका द्वितिय अध्याय जिस भी परिक्षा में भगवत गीता का द्वितिय अध्याय सम्मिलित है तो उन विध्यारतियों को मैं ये कहूंगी कि आप द्वितिय अध्याय के बहतर श्लोकों को अच्छे से दो-तीन बार पढ़ डालिए क्यूंकि आपको संस्कृत की पंक्तिया आना बहुत जरूरी है जिससे आप वहाँ पर प्रिश्ण को समझे और सही उनका उत्तर दे पाएं तो संस्कृत में अगर मैं प्रिश्ण देती तो यहाँ पर ज्यादा बहतर होता लेकिन अभी मैंने हिंदी में प्रमत्स्वभाव वाले कौन होते हैं प्रमत्स्वभाव वाली होती हैं इंद्रियां जो की मन को हर लेती हैं तो इसका सही उत्तर होगा अप्शन 4 28 प्रिश्ण है गीता के द्विती अध्याय का क्या नाम है अरजुन विशाद योग निशकाम कर्म योग, सांख्य योग या कर्म योग तो द्विती अध्याय का क्या नाम है सांख्य योग उन्तिसवा प्रिश्ण है गीता के द्विती अध्याय में कितने श्लोक हैं 72, 74, 76 और 78 तो कितने श्लोक हैं अभी मैं आपको बता चुकी हूँ कि इसके इद्विती अध्याय में 72 लोग हैं तीसवा प्रिश्ण है या निशा सर्व भूता नाम तश्याम जागरती खालिस्तान की पूर्ती करनी है और ये प्रिश्ण परिक्षा में पूछा जा चुका है RPSC के किसी परिक्षा में ये प्रिश्ण पूछा गया है तो क्या आएगा यहाँ पर या निशा सर्व भूता नाम तश्याम जागरती सैयमी तो इसका सही उत्तर होगा ओप्शन तीन 31 प्रिश्ण है गीता महाभारत के भीश्म पर्व के किस अध्याय में वर्नित है 1-18 अध्याय में 18-35 अध्याय में 5-22 अध्याय में या 25-42 अध्याय में कौन से अध्यायों में गीता का वर्नन है आत्मतत्व, गुणत्रय, निश्काम कर्म और सित्प्रग्य, तो किसके विशे में वर्नन नहीं किया गया है, गुणत्रय के विशे में, तो इसका सही उत्तर हो जाएगा, option 2, तेतिस्वा प्रश्ण है, अशान्तश्य कुतह, खालिस्तान की पूर्ति यहां पर करनी है, लिखित में से शुद्ध वाक्य है, इसमें देखिए दो तरीके से आपकी परिक्षा है, एक तो आपको सही शब्द रूप आने चाहिए, तो आप प्रश्ण सही कर सकते हैं, और दूसरा अगर आपने गीता को अच्छे से पढ़ा है और आपको पध्ययाद है, तो आप इस प्रश्ण का सही उत्तर दे सकते हैं, तो इन में से शुद्ध वाक्य कौन सा है, योगो कर्मशु कोशलम, योगह कर्मेशु कोशलम, योगह कर्मशु कोशलम, योगह कर्मशु कोशलम, तो इसका सही है, उत्तर आप्शन चार, योगह कर्मशु कोशलम, तैतिस्वा प्रश गतासूनस्च ना अनुशोचंती खालिस्तान की पूर्ति यहां पर करनी है क्षत्रिया, कर्मशीला, योध्धा, पंडिता तो कौन जाने वाले और नहीं जाने वालों के विशय में कौन शोक नहीं करते हैं पंडित लोग गतासूनस्च ना अनुशोचंती पंडिता तो इसक अश्त्राणी पावकह आपह मारुतह नच एनम कलेदेयन्ति आपह इसको जल भी गीला नहीं कर सकता किसके विशे में कहा गया है आत्मा के विशे में तो यहाँ पर सही उप्शन हो जाएगा उप्शन तीन सैतिस्वा प्रिशन है खालिस्तान योग उच्यते करमत्वम युद्धत्वम समत्वम कर्मसू कोशलत्वम तो क्या यहाँ पर सही उत्तर होगा इसका सही उत्तर होगा समत्वम योग उच्यते ये पंक्ती यूं की यूं लिखी हुई है द्विती अध्याय में तो अगर आपने पद्य पढ़े होंगे तो आपको याद होगा समत्वम योग उच्यते अटिसवा प्रिश्ण है व्यक्ती का अनधिकार किस में है कर्म में फल में ज्यान में या फिर आत्मतत्व में तो व्यक्ती का अनधिकार किस में है फल में ये तो पिल्कुल भी प्रिसिद्धिस लोग है आपको आता ही होगा कर्मन्येव अधिकार अस्तेमा फलेशु कदाचन तो किस में हमारा अधिकार नहीं है कर्म के फल में हमारा जो अधिकार है केवल कर्म करने में है केवल हमारे हाथ में कर्म करना है उसका फल हमारे हाथ में नहीं है तो उसमें व्यक्ति का अनधिकार होता है 49 प्रिश्ण है किसके समान पुरुष को इंद्रिय निग्रह करना चाहिए देखिए इसमें एक वर्णन है गीता में इसमें बताया गया है कि इंद्रिय निग्रह मनुष्य को करना चाहिए पुरुष को व्यक्ति को करना चाहिए तो उसमें एक किसी का एक्जामपल दिया गया कि उसके समान जैसे वो अपने अंगों को समेट कर इंद्रिये अपने आपको समेट लेता है उसी प्रकार पुरुष को चाहिए कि वो सभी विशयों से अपनी इंद्रियों को समेट ले और अपना इंद्रियों को विशयों से हटा ले तो किसके समान पुरुष को इंद्रियों करना चाहिए इश्वर के आश्व के कूर्म के या मतश्य के तो यहां पर है कूर्म के जैसे कच्छव आपने अंगों को समेट लेता है उसी प्रकार पुरुष को विशयों से अपनी इंद्रियों को समेट लेना चाहिए और अंतिम प्रिश्ण है दुखेशू अनुद्विक् इसा किसके विशय में कहा गया है इश्वर के विशय में कर्मशील पुरुष के विशय में शत्रिय के विशय में या स्थितधी के विशय में तो इसका सही उत्तर क्या है ऑप्शन चार जो दुख में अनुद्विग्न मनवाला होता है अनुद्वेलित होता है दुखी नही होता और जो सुख में इस प्रिहा से रहित होता है ऐसा मनुश्य स्थितधी होता है वस्तुदह उसने ही अपनी बुद्धी को वश्च में कर लिया है तो इसका सही उत्तर होगा option 4 तो ये 40 महत्वपूर्ण प्रश्ण है सार के रूप में जो द्यूति अध्याय गीता का है उस सार रूप में भी आपके लिए उपयोगी सिद्ध हो सकता है तो आशा है आपको ये पसंद आया होगा अगर आपको ये पसंद आया है तो जाने से पहले आप वीडियो को अवश्य ही लाइक कर दें अपने मित्रों के साथ भी से अधिक से अधिक शेयर कर दें और अगर नहीं है तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें और बैल आइकन को अवश्य ही प्रेस कर दें जिससे आने वाले वीडियो के नोटिफिकेशन आपको मिल सकें तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में तब तक के लिए धन्यवाद